Hello everyone, I am Aashu Aarlawania and you are watching My Legal Code. Legal Aptitude, जी हाँ, Legal Aptitude, Legal Reasoning, आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, exams आने वाले हैं, that is CLET 2020, उसके बाद में DULB, All India Law Entrance Test भी होने वाले हैं, तो इसके लिए जो major portion होता है, Legal Aptitude, Legal Reasoning, हम इसको छोड़ कर नहीं चल सकते, इसके लिए आपको इन portions को बहुत ही अच्छे से cover up करना बहुत जरूरी है, अगर आप अच्छा score करना चाते हैं तो, देखिए, Legal Reasoning, Legal Aptitude, जो portion होता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, जब भी question आता है, I have seen a lot of students, वो क्या कहते हैं, कि जैसे ही कोई question आया, वो डर जाते हैं, वो कहते हैं, यार यह किस तरीके से solve होगा, इसमें क्या है, अभी हम lawyer बने थोड़ी ना है, यह किस तरीके के questions पूछ रहे हैं, ऐसा नहीं होता, देखिए, वो सारे questions बिल्कुल common logic के होते हैं, डेली routine में क्या सही है, क्या गलत है, इससे related होते हैं, तो आपको बिल्कुल घवराने के जरूवत नहीं है, इस वीडियो को पूरा देखिए, इसमें मैं जो आपको steps बताऊंगा, आप उन steps के through चलेंगे, within 10 seconds, आप कितना भी tough question आपको लगता हो, आप legal aptitude, legal reasoning का उस question को बड़ा easily output दे सकते हैं, answer तक पहुँच जाएंगे, तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आप हमें follow कर सकते हैं, Instagram, Facebook, Twitter वर Telegram पर, आपको search करना है my legal code और उसे subscribe कीजिए, आप इस lecture का PDF भी download कर सकते हैं Telegram से, तो चलिए, शुरू करते हैं legal aptitude, legal reasoning के topic को, देखिए, सबसे पहले हम एक छोटी बात समझते हैं, कि why legal aptitude, legal reasoning are tested during the test, LLB entrance test में आपकी legal reasoning, legal aptitude से क्या judge किया जाता है, देखिए, आपको law study करना है, यह एक अलगी तरीके का subject है, आपको एक अच्छा lawyer बनना है, ठीक है, तो यहाँ पर सब कुछ factual situations पर चलता है, तो LLB entrance आपकी एक skills को judge करता है, इन questions के माध्यम से, कि आप facts का use करते हुए, बिलकुल correct जगे पर, I mean correct answer पर कैसे पहुंसते हैं, इसलिए, इस entrance test में legal aptitude, legal reasoning का portion दिया गया है, तो सबसे पहले तो आप यह जान लेजे, आपको अपनी skills दिखानी पड़ेंगी, आपके सामने जब previous years के questions आप देखेंगे, जो तने भी previous year question paper हैं, आप उनमें जाएंगे, legal aptitude, legal reasoning के questions को सबसे पहले face करेंगे, तो आपको एक ही बात पता चलेगी, कि उसमें आपका thought process चेक किया जाता है, आप अपने thought process को किस तरीके से चलाते हैं, और correct answer तक पहुंचते हैं, तो वहाँ पर आपको ये पता चलेगा, कुछ questions को face करने के बाद, और जब इन questions को आप करते जाएंगे, तो आपको एक बात और समझ में आएगी, कि इन questions को करते-करते आप कई जगा first जाते हैं, मतलब biased रहते हैं, आपको पता नहीं चल पाता है, आपको लगता है कि ये भी सही है, ये answer पर पहुंचते हैं, इसी development को judge किया जाता है, LLB entrance test में, legal aptitude, legal reasoning के द्वारा, तो finally आपकी इसी skill को develop करने के लिए, legal aptitude, legal reasoning का जब भी question आपके सामने आएगा, तो आप किस तरीके से step up करेंगे, one by one step को follow करते हुए, कम time में ज्यादा output, I mean, सही answer तक पहुंचाएंगे, इसी क तरीके से question आएगा, डिट्टो, अब आपको इसे कैसे solve करना है, इसी के मैं जो step up बताऊँगा, आपको उनको follow करना है, concentrate होके सुनिएगा मुझे, सबसे पहले तो legal principle, factual situations, ये दो point होते है, legal aptitude का जब भी question आपके सामने आएगा, ये दो point होंगे, legal principle वो point होता है, जिसमें के आपको बताया जाता है कि law क्या है, क्या कानून है, किसके अंतरगत रहते हुए आपको facts को पढ़ने के बाद decision लेना है, और factual situation, मतलब एक factual situation दी हुई है, आपके सामने माली जी, आप lawyer है, आपके सामने एक situation आ गई, तो आप legal principle, law को follow करते हुए, जो आपको शुरूआते legal principle म बताया गया है, उसको follow करते हुए, आप किस तरीके से right decision तक पहुँचेंगे, तो इसमें सबसे पहले जो legal principle दिया हुआ है, that is, whoever intending to think dishonestly any movable property out of the possession of any person, without that person's consent, moves that property in order to such taking, is said to commit theft, whoever commits theft shall be punished with imprisonment which may extend to 3 years or with fine or with both, मतलब इसका ये है कि मान लीजिए, कोई भी इनसान जिसका की नियत बिल्कुल सही नहीं है, किसी के पास जाता है, और उसकी movable property, पहली बात तो movable property हिंदी में बोलते हैं, चल संपत्ती, मतलब किसी की कोई ऐसी संपत्ती जिसको आसानी से इधर से उधर ले जा सकते हैं, जै आप घर को इधर से उधर नहीं ले जा सकते हैं, तो उसे क्या कहेंगे, immovable property, हिंदी में बोलें तो अचल संपत्ती, तो यहाँ पर चल संपत्ती की बात चल रही है, movable property की बात चल रही है, अगर आप किसी के भी पास जाते हैं, आप अपने रिष्टे में जा रहे हैं, आपने ली, लेकिन आपने उसकी consent नहीं ली, उसकी मंजूरी नहीं ली, तो इस situation में उसे चोरी का दर्जा दिया जाएगा, चोरी की शिरिणी में रखा जाएगा, जिसे कहते हैं theft, और अगर किसी को भी theft करते हुए पाया गया, अगर किसी ने इस तरीके का कोई कानूनी अपराद किया है, तो उसको तीन साल की सजा या फाइन या इन दौनों से दंडित किया जा सकता है, ठीक है, तो ये है आपका legal principle, अब factual situations को भी देख लेते हैं, सूरज sees a ring belonging to Neeraj lying on a table in Neeraj's house, not venturing to misappropriate the ring immediately for fear of search and detection, सूरज hides the ring under the sofa cover, where it is highly improbable that it will ever be found by Neeraj, सूरज has the intention of taking the ring from the hiding place and selling it when the loss is forgotten, यहाँ factual situation बिल्गुल क्लियर है, सूरज नीरज के घर जाता है, वहाँ पर उसके पास एक table होती है, table पर उसकी एक ring रखी रहती है, ठीक है, अब उसको गलत intention से सोचते हुए, उसने क्या किया, को उसको जो ring है, उसको sofa cover के नीचे छुपा दिया, क्या सोचते हुए, कि immediately अगर यह गायब होती है, तो कहीं police inquiry ना हो, और search detection अगर start हुआ, अगर उसकी तलाशी जा रही हुए, और उसके पास वो मिली, तो यह बहुत गलत हो जाएगा, तो उसने क्या किया, कि अभी मैं sofa cover के नीचे छुपा देता हूँ, यहाँ पर पूरे पूरे chances हैं, क यह अंगूठी किसी को नहीं मिलेगी, और बाद मैं जब बिलकुल इस मामले को खतम कर दिया जाएगा, police भी इस मामले को भूल चिकी होगी, तो मैं एक दिन आऊँगा, आराम से उस अंगूठी को निकालूँगा, और अपने पास रख लूँगा, बाद मैं इसे बेच जब वो नीरज के घर पर गया है तो, अब यहाँ पर decision की बात करें, it's Suraj guilty of theft, क्या Suraj चोरी का दोशी है, option है yes, no, yes, because Suraj had the intention of removing the ring from नीरज possession, and another option is, yes, because Suraj had the intention of taking movable property from नीरज possession, and with this intention he moved the property, the answer is D, clear है, आपको हो सकता है समझ में ना आ रहा हो, लेकिन हम यहीं पर इसके बारे में चर्चा करेंगे कि आपको किस तरीके से इस तरीके के question आपको approach करने है, तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है legal principle पर, legal principle बहुत major portion होता है, आपको उसका एक एक word आपको पढ़ना है, उसका मतलब समझना है, ठीक है, आप उसका कोई भी word, single word भी ignore नहीं कर सकते, otherwise आप answer तक नहीं पहुंच पाएंगे, अब आप इसको कैसे approach करेंगे, देखिए मैं बताता हूँ, step one, सबसे पहले आपको क्या करना है, legal principle के जितने भी components है, उनको small sentences में break कर लो, ठीक है, जिस छोड़े-छोड़े sentences जिनका मतलब निकल रहा है, उनको break करो, सबसे पहला step यहीं रहेगा तो यहाँ पर हमारे दिये हुए legal principle को हम break करते हैं, whoever, जो कोई भी intending to take dishonestly, बेहिमानी के इरादे से, any movable property out of the possession of any person, without the person's consent, मतलब कि कोई भी movable property, कोई भी चल संपत्ती, किसी और इंसान का जिस पर हक है, उसकी मर्जी के बिना, उसके अधिकार शेतर से, या उससे अपने possession मे ले लेता है, मतलब clear है, एक बार फिर बोल देता हूँ, कि किसी भी इंसान से उसकी चल संपत्ती, movable property को उसकी बिना मंजूरी के आप अपने possession में ले लेते हैं, ठीक है, इस तरीके की जो चीज होती है, वो चोरी कहलाती है, और जो कोई भी चोरी करता है, shall be punished, उसे दंडित किया जा सकता है, with this principle which firmly perceived analyze the factual situation, आपने legal principle एक step में इस तरीके से समझ लिया, second step होता है, आप factual situations पर जाएंगे, और इस legal principles को उस पर apply करेंगे, तो वो काम भी हम यहाँ पर कर देते हैं, चलते हैं factual situations पर, हमने यहाँ पर भी समझने के लिए second step में क्या किया, कि factual situations को भी break कर लो, थोड़ा सा छोटा कर लो, तो और अच्छे से समझ में आएगा, legal principles को apply करने में, तो सबसे पहला point है, सूरज sees a ring belonging to nearest lying on a table in nearest house, जो पहला portion है, आपका factual situations का, वो यह है कि सूरज ने क्या देखा, नीरज के घर में, नीरज के पास में एक table है, वहाँ पर एक ring रखी हुई है, क् उसके बाद अगली बात, not venturing to misappropriate the ring immediately for fear of search and detection, उसका इरादा गलत था, लेकिन उसने immediately क्या किया, कि अगर वो चोरी करेगा, उसने सोचा और फटापट search and detection हुआ, पुलिस में inquiry हुई, या पुलिस ने inquiry की तो से अगर पकड़ लिया गया, तो वो ठीक नहीं रहेगा उसके ल सोफा कवर के नीचे उस रिंग को छुपा दिया, क्या सोच करके, क्योंकि उसने सोचा कि कुछ भी हो जाएगा, यहां से उस रिंग को यह नीरज जो है, धून नहीं पाएगा, मतलब किसी भी तरीके से यह रिंग सोफा कवर के नीचे रहेगी, और कोई आईडिया भी नही योगी और जिस टाइम पर सूरज has the intention of taking the ring from the hiding place and selling it when the loss is forgotten सूरज क्या करेगा जब पूरी investigation over हो जाएगी रिंग नहीं मिलेगी 99% chance है कि रिंग नहीं मिलेगी और रिंग जब नहीं मिलेगी पूरा case close हो जाएगा तो आराम से आएगा और वो उस जगह से उस रिंग को ले लेगा बाद में क्या करेगा उसे वो बेच देगा उससे पैसे बना लेगा आपको यहां पर बिल्कुल clear हुआ होगा अब चलो इस situation को पूरा re-analyze करते हैं इसको दुबारा देखते हैं हमने दो जो भी legal principle और factual situations को individually break किया है अब इसको re-analyze करते हैं यह हमारा अगला step है तो देखिए इसको re-analyze करेंगे तो whoever जो हमने ब्रेक किया था legal principle whoever सूरज कौन था सूरज intending to take dishonestly बेइमानी के इरादे से तो यहां पर बेइमानी का इरादा क्या है सूरज intention is dishonest because he ultimately wants to take the ring and sell it मतलब यहां पर सूरज का इरादा गलत था वेमानी वाला था उसे ultimately उसको चोरी करके बाद में बेचना था ठीक है तो यहां पर इरादे वाली बात आती है any movable property ring is movable property of course ठीक है जो ring होती है वो movable property है out of the possession of any person सूरज ने नीरज के possession से उसकी बिना मंजूरी के लिया without that person's consent नीरज की कोई भी उसमें मंजूरी नहीं थी moves that property तो नीरज की मंजूरी के बिना उसने वो property अपनी तरफ move कर दी in order to such taking इस तरीकी का जो उसने ring के साथ किया यह इस तरीकी की चीज को हत्याना या लेना is said to commit theft चोरी कही जाती है सूरज committed theft ठीक है whoever commits theft सूरज जिसने की चोरी की सूरज ने जो चोरी किया उसे punishment मिलेगा क्या क्या मिल सकता है तीन साल तक ही सजा fine या इन दौनों से उसे दंडित किया जा सकता है देखिए यह बहुत बड़ा benefit है जो मैंने पूरा method बताया है इस पूरे method का बहुत बड़ा benefit है आप इससे बिलकुल correct answer पर आते हैं किसी तरीके का कोई भी confusion नहीं रहता बिलकुल correct answer पर आप आएंगे explicit way में in the clear way तो इसलिए आपको बिलकुल घबराने की ज़रुवत नहीं है जो steps आपको बताये गए हैं आपको सिर्फ वही follow करने है first, second, third steps इसके अलाबा इधर ओधर कुछ भी ध्यान नहीं देना है आपको देखिए आपने यहाँ पर factual situations को पढ़ा, उससे पहले legal principles को पढ़ा, step by step चले, आपने उनको break किया, apply किया, सब कुछ किया, आपको काफी है तक समझ में भी आ गया, अब अपने तरीके से मैं आपको एक अलग तरीके से भी समझाता हूँ, देखिए वहाँ पर सूरज की बा थेफ्ट नहीं हो सकता, एक दूसरी चीजी होती है कि मालीजे सूरज ने मजाक ही है तोर पर जो दोस्तों में मजाक चलता है, रिष्टेदारों में मजाक चलता है, मजाक ही है तोर पर नीरज के साथ मजाक कर दिया, अंगूठी छुपा दी, ठीक है, लेकिन उसका intention नहीं ताकि बाद में वो वेच देगा, इन्वेस्टिकेशन ओपर हो जाएगी, पैसे बना लेगा, ऐसा कोई उसका इरादा नहीं था, तो इस केस में भी सूरज के उपर थेफ्ट के चार्जस नहीं लगेंगे, क्योंकि यह थेफ्ट है ही नहीं, वो एक प्रैक्टिकल जोक चल इसके अलावा एक आता है कि नीरज अपनी मर्जी से सूरज को रिंग दे दे, बाद में भली सूरज लोटा है या ना लोटा है, वो एक अलग केस है, वो डिस ओनस्ट का केस है, क्रिमिनल लौ में सारी चीज़ों के पनिश्मेंट है, लेकिन यहां पर थेफ्ट नहीं है, क् आप यह कहने लग जाओ कि डिस ओनस्ट किया, यह किया, यह गलत है, वो है, वो सब है, क्रिमिनल लौ में सब के पनिश्मेंट है, लेकिन यहां पर हम थेफ्ट की बात कर रहे हैं, we are talking about the gift only, so we have to stick on this point, don't go here and there and don't determine wrong things, ओके, तो यहां तक आपको समझ में आया थेफ्ट क्या चीज है एक केस में और थेफ्ट हो सकता है मान लीजिए सूरज एक भिखारी है उसने काफी दिनों से कुछ खाया नहीं है उसने देखा कि नीरज के घर में अंदर की तरफ कुछ पिकल रखा हुआ है अचार रखा हुआ है वो क्या करता है गेट को ओपन करता है अंदर जाके जार को उठाता है उसमें से पिकल को खा लिता है और वह जब भागने की कोशिश कर रहा होता है तो इस केस में क्या हो गया कि सूरज ने वाकई में थेफ्ट किया है क्योंकि एक तो उनकी प्रॉपरटी मतलब पिकल उनकी बिना मरजी के खा लिया अब वो किस जगह पर वो पर कानूनि भाषा में dishonest का मतलब यह होता है कि कानूनी रूप से गलत तरीके से किसी की property का कोई नुकसान हो गया हो मतलब यह है रॉंग्फुल लॉस गलत तरीके से कोई लॉस हो गया है किसी की property का कानूनन सही नहीं है ठीक है इसलिए हम यहाँ पर डिसॉनटली यूज करते हैं तो ऐसे केस में भी यह थेफ्ट का ही केस है भले उसे भूंक लग रही थी कुछ भी लग रहा था लेकिन उसने एक ही प्रॉपर्टी में जाकर उनकी कंसेंट के बिना उसकी प्रॉपर्टी को खाया और वो किसी की प्रॉपर्टी का लॉस हुआ है उनकी मर्जी के बिना किसी और ने उसका यूज कर लिया हां देखिए तो यह जो मैंने आपको एक्जंपल बताया है कुछ स्टेप्स बता हैं आप इसको इसी तरीके से फॉलू कीजिए का फर्स्ट सेगें थर्ड स्टेप आपको स् अटोमेटेकली धीमे धीमे ग्रेजुली यू विल कम टू नो कि आपका मेंटल स्पीड और एक्यूरेशी इसमें बढ़ती जा रही है और आपको जो कॉन्फिदेंस डाउन रहता था वो भी काफी डिवेलप होता जाएगा एक्क्यूरेशी बढ़ेगी स्पीड बढ़ेग इन लीगल एप्टिटूट रीजनिंग के क्वेश्चन जो आपके सामने आते हैं उनमें किन-किन एरियाज को डिसकस करते हैं किन-किन एरियाज से रिलेटेड आपके सामने क्वेश्चन रखे जाते हैं हम इसी के बारे में अगले पार्ट में डिसकस करेंगे आप बने रह यहां.